नहीं नहीं, इसी पे आइए, टेक्निकल पे आइए ना आप।
मैं एक चीज बस सीखना चाह रहा था शोएब, मुझे अच्छा लगता है शोएब जब आप विदेशी मुसलमानों के लिए अपने देश में आग लगा देते हैं।
कोई विदेशी मुसलमानों के लिए नहीं आगे लगा रहा।
अब विदेशी विदेशी मुसलमानों को नागरिकता मिले, वही था सीए।
आप आप
सीए क्या भारतीयों से क्या लेना देना?
सीए ये है, सीए ये है, धर्म
चुनौती दे रहा हूं, अगर साबित कर दे एंकरिंग छोड़ दूंगा सर। सीए का इंडियन भारतीयों से लेना देना ही कोई नहीं है।
धर्म के
तो एक बार फिर से स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में ऑडियंस ने Shoaib Jamai को Debate में बहुत अच्छे से धोया है और इसके साथ ही समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता राजकुमार भाटी से भी जब ऑडियंस ने सवाल किया तो उसके पास जवाब नहीं था और Shoaib Jamai से जब भी सवाल किया जाता था ऑडियंस के द्वारा तो ये मुद्दे से भटक कर कहीं और पहुंच जाते थे और Debate में इन्होंने एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया Shoaib Jamai ने। और इसी के साथ पत्रकार Aman Chopra ने भी Shoaib Jamai को Debate में कूटा है क्योंकि वो सीएए और एनआरसी का मुद्दा लेकर Debate में आ गए थे। तो इसी मुद्दे पर जब Aman Chopra ने उनसे सवाल किया तो वो सवाल से भागने लगे, तो इसी बात पर उसे Debate में बजाया है। तो अब आगे क्या हुआ आप खुद से ही देखिए आगे।
अच्छा बात नहीं है।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट नहीं शोएब शोएब सीए क्या है?
नहीं, सुनो Aman Chopra, दस बार भी शाहीन बाग आंदोलन करना पड़ेगा तो करेंगे, अपने साथियों के साथ करेंगे।
सीए क्या है विदेशियों के लिए? अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट शांत, एक मिनट शोएब, एक मिनट एक मिनट अवनी जैसी एक मिनट।
क्या समझते हैं आप? ये आपका कच्चा चिट्ठा खुल रहा है। ये घुसपैठियों को, आप घुसपैठियों के साथ हैं, आप घुसपैठियों के साथ।
शोएब सीए क्या है? सीए क्या है? एक मिनट शांत, एक मिनट शांत, आपकी तरफ से एक सवाल ले रहा हूं।
पता नहीं इसको
शोएब बता रहे हैं सीए क्या है?
सीए क्या है मैं बताऊं? सीए
सीए क्या है? भारतीयों से क्या लेना देना?
सीए ये है, सीए ये है, धर्म
चुनौती दे रहा हूं, अगर साबित कर दे एंकरिंग छोड़ दूंगा सर। सीए का इंडियन भारतीयों से लेना देना ही कोई नहीं है,
धर्म के बुनियाद पर घुसपैठियों को नागरिकता देने का कुकर्म है सीए।
तो विदेशियों के लिए है ना वो।
धर्म के बुनियाद पर घुसपैठियों को नागरिकता देने का कुकर्म है, इसलिए हम घुसपैठियों के साथ।
आपने बोला भारतीयों से क्या लेना देना। मैं बस एक चीज कह रहा हूं शोएब, मैं आपसे शोएब मैं आपके साथ हूं।
नहीं नहीं, कट ऑफ क्यों? आइए ना इसी पे, टेक्निकल पे। नहीं नहीं, इसी पे आइए, टेक्निकल पे आइए ना आप।
मैं एक चीज बस सीखना चाह रहा था शोएब, मुझे अच्छा लगता है शोएब जब आप विदेशी मुसलमानों के लिए अपने देश में आग लगा देते हैं।
कोई विदेशी मुसलमानों के लिए नहीं आगे लगा रहा।
अब विदेशी विदेशी मुसलमानों को नागरिकता मिले, वही था सीए।
आप आप अमन, आप दर्शकों
हाँ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पहले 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 माता जी बोलेंगे, उसके बाद मिश्रा जी आ रहा हूं।
पाकिस्तान में मुसलमान भी खुश नहीं है, इस बात का दुख है भाटी साहब।
हाँ, किनसे?
मैं सर से कहना चाहूंगी, ये जो वाइट कुर्ते वाले भाटी जी से कहना चाहूंगी कि आप कह रहे हैं कि जो हमारे जो हिंदू भाई जाते हैं पासपोर्ट लेके जाएं पाकिस्तान, जो घुसपैठी आ रहे हैं वो कितना पासपोर्ट लेके आ रहे हैं, कैसे
जी भाटी जी, भाटी जी, भाटी जी से।
अरे बहन जी,
आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं? और मोदी जी के आप बार बार कह रहे हैं क्या आप हिंदुस्तानी नहीं है?
बहन बहन जी पहली बात तो
जो जो वो क्यों घुसने देंगे?
हम्म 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 चलिए ठीक।
क्यों, क्या ये धर्मशाला है? क्या यहाँ पे हिंदू कम है? बताएं ना आप।
हाँ हाँ, कोई उस साइड भी पूछे पूछे, हाँ हाँ पूछे पूछे, कोई और सवाल?
ये तो इनसे पूछो, ये तो इनसे पूछो।
हाँ आप पहले भी जी।
सवाल सवाल ये था सर।
हाँ हाँ एक मिनट एक मिनट शोएब। हाँ
सर आपने आपने जैसे कहा कि बांग्लादेशी हिंदू आपके भाई हैं, हाँ, और शोएब साहब कह रहे हैं कि जैसे अगर वो बोलें कि वहाँ के मुस्लिम उनके भाई हैं,
हम्म नहीं नहीं सर, पाकिस्तान के मुसलमान हिंदुस्तानी मुसलमानों का भाई कैसे होगा अभी?
तो सर हिंदू कैसे भाई हो रहे हैं?
नहीं, हिंदुस्तान तो हिंदू।
एक ही थे
अच्छा चलिए, ये मैं समझ, अश्विनी उपाध्याय आप समझा दीजिए। अजय आलोक एक मिनट, अजय आलोक मेरा आपसे सवाल है, जो शायद आपका क्या नाम है, आपका क्या नाम है जी? जिशान ने मेरे से पूछा कि भाई जब आप विरोध कर रहे हैं कि कोई हिंदुस्तानी मुसलमान पाकिस्तानी मुसलमान के लिए ना लड़े, तो फिर आप क्यों बांग्लादेशी हिंदू के लिए लड़ रहे हैं कि अगर उनकी वहां पर प्रताड़ना हुई है तो वो वहां मरे, आप क्यों हिंदुओं की टेंशन ले रहे हैं?
था, था।
दो एक मिनट एक मिनट एक मिनट, दो अंतर समझिए।
ठीक है ना? अजय आलोक बोलेंगे सिर्फ,
ये देश लड़ नहीं रहा है, देश ने कानून बनाया। मैंने पहले ही कहा था अपने स्पीच में कि पाकिस्तान इस्लामिक राज्य है।
हम्म।
एक इस्लामिक राज्य में मुसलमान को क्यों दिक्कत होगी भाई? बांग्लादेश इस्लामिक राज्य है, वहां के मुसलमान को वहां रहने में क्यों दिक्कत होगी? वहां पे जो प्रताड़ित माइनॉरिटी है, प्रताड़ित हिंदू, प्रताड़ित सिख, जैन, सरदार, धर्म के आधार पर जिन पे प्रताड़ना दी जाती है, तो इस देश ने कानून बनाया कि वैसे लोग को हम शरण देंगे। तो इसमें क्या गलत है? भाई मेरे भी हैं, बर्मा से लोग आएंगे। रोहिंग्या मुसलमान की जो आप बात कर रहे हैं, कि रोहिंग्या मुसलमान की सबसे बड़ी शरणार्थी ऑलरेडी बांग्लादेश है, आपको भारत क्यों आना है?
तो आतंक फैला दे।
वो भी ऐसे जो हिंदू आ रहे हैं वो प्रताड़ना का बात बताएंगे, उनका सबूत होगा, एक लॉ बनता है ना, देश ऐसे नहीं चलता है। दूसरी बात मैं बताता हूँ, एक परसेप्शन, कोई डिफेंसिव नहीं हूं मैं भैया, मैं डिफेंसिव हूं ही नहीं, नहीं नहीं मैं डिफेंसिव नहीं हूं, मैं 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 कानून बता रहा हूं कि हिंदू, जैन, सिख सबके लिए कानून है, मैं डिफेंसिव नहीं हूं।
सर मुझे लगता है डिफेंसिव होने की जरूरत क्या है भैया? हिंदू हिंदुस्तान भाई हिंदुओं के लिए हिंदुस्तानी तो है, और कहाँ जाएंगे भाई, कहाँ जाएंगे, कहाँ जाएंगे भाई? हाँ हाँ,
मैं अब अब बताता हूं इंटेंशन, आपका इंटेंशन मैं Shoaib Jamai से पूछना चाहता हूं। दिल्ली में हम लोग सबको ही रह रहे हैं, हमदर्द नगर और जामिया में हिंदू कितने परसेंट बचे बताइए? हमदर्द नगर जामिया में और हिंदू कितने प्रतिशत बसे, अभी कितने बचे हुए हैं,
हमदर्द हम्म हमदर्द नगर और जामिया नगर जो है
कितने बसे और कितने बचे,
कितने बसे कितने बचे,
ये जब से बसाया गया, सुनिए,
कितने बसे हैं बता दीजिए, पूछ क्यों रहे हैं?
कितने बसे और कितने बचे,
हाँ ये जब से बसाया गया है तब से
ये उनका सेकुलरिज्म है।
ये इनका सेकुलरिज्म है।
यहाँ पे मेजॉरिटी में मुस्लिम्स हैं।
और वहां पे जितने हिंदुओं के घर हैं
सुनो सुनो,
बॉर्डर पे भी
उनको इनडायरेक्ट
नहीं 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 नहीं, नहीं कुछ नहीं,
यही हो रहा है,
बोला जाता है कि घर बेच के जाओ,
नहीं नहीं नहीं
ये बॉर्डर में हमदर्द
सच्चाई यही है।
कुछ नहीं।
नगर बना रहे हैं।
ओखला में, अरे भाई झूठ बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं।
आपका कलकत्ता बड़ा बाजार, कोई झूठ नहीं बोल रहा हूं, इलीगल कॉलोनी कटी हुई है।
आपने मुझसे पूछा ना, जवाब तो देने दो।
जवाब तो दीजिए, हाँ दीजिए जवाब, दीजिए जवाब।
आपने मुझसे पूछा तो ना, जवाब देने दो ना। ओखला के हिंदुओं से जाके पूछो, वो यही
कितने
मैंने पूछा
कहेंगे कि हमारे
बचे हैं?
जामिया, मैंने पूछा जामिया हमदर्द नगर, ये चले गए ओखला।
बाप दादाओं ने जमीन बेच के यहाँ से गए हैं दिल्ली के और भी।
आज के लिए काफी है।
तो जैसा कि आपने देखा कि अजय आलोक ने हमदर्द नगर और जामिया के बारे में पूछा और ये Shoaib Jamai चले गए कहीं और। इनका पुराना आदत है, जब इससे पूछा जाता है किसी सवाल को तो ये लोग उस जवाब से भटक जाते हैं और कहीं और चले जाते हैं, क्योंकि इन लोगों के पास कोई जवाब ही नहीं होता है, बस ऐसे ही Debate में आ जाते हैं। इसलिए तो ऑडियंस ने भी जब कोई सवाल किया तो इन लोगों के पास कोई जवाब नहीं था। और ऑडियंस में से किसी एक ने कहा कि विदेशी हिंदुओं को आप लोग शरण क्यों देते हैं, तो इसका सिंपल जवाब होगा कि हिंदुस्तान ही एक ऐसा देश है जो सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं के लिए है और सब बहुत सारा ऐसा देश है जहां भारत के अल्पसंख्यक लोग रह सकते हैं, लेकिन उसे भारत ही क्यों आना है। और Shoaib Jamai जैसे लोग हमेशा घुसपैठियों का समर्थन करते रहते हैं, इसलिए हर जगह ये लोग बजते भी हैं, कभी पब्लिक से तो कभी पैनलिस्टों से तो कभी एंकर से भी। और समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता इनका समर्थन भी करते हैं। खैर, आपको अगर थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में।